Paisa Mere liye Bohat important है, जो कि पैसे के लिए मेहनत कर रही हूँ, पर पैसों के साथ साथ मैं अपने बेटे को भी बहुत टाइम देती हूँ। हर संडे मैं ट्राई करती हूँ कि मैं उसके साथ उसके फेवरेट खाना खाऊं, उसके हर जगह पे मतलब जहाँ उसको मन करे वहाँ जाऊँ। तो आज है संडे और संडे ग्यारह बजे हम लोग निकल गए थे, जो कि आज मैंने सोचा क्यों ना उसके साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड करें। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा, हमारे यहाँ पे एक पार्क आया है जो कि खेलने कूदने का इंडोर गेम, तो इसीलिए मैं और मेरा बच्चा रेडी हो गई हूँ वरनायु, तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो गए हैं। तो हमें ना अपने बच्चों को भी थोड़ा सा टाइम देना चाहिए, ऐसा नहीं कि जहाँ हमारा मन करे जो ज़रूरी वही उन लोग का मन के हिसाब से भी थोड़ा सा चलना चाहिए। जैसे कि उन लोग को खेलने का मन करे, कूदने का, खाने का, उन लोग का फेवरेट खाना, तो इसी वजह से मतलब वैसे ही मैं करती हूँ थोड़ा बहुत। पर अभी बहुत ज़्यादा गर्मी, इसलिए वरनायु का हेयर के साइड साइड पे थोड़ा सा घमौरिया टाइप हो गया है, जिसके वजह से उसका बेचारा थोड़ा सा इचिंग भी होता है, तो हेयर कटिंग करते रहते हैं उसका। और मैंने वहाँ पे बहुत ज़्यादा पाउडर लगा दिया है, तो मैंने सोचा क्यों ना आज वर्णायु के साथ थोड़ा सा मस्ती करें। तो हम लोग पहुँच गए हैं यहाँ पे हम्पिटी डम्पिटी, जो कि है शिवसागर में, और यहाँ पे बच्चों का इंडोर गेम्स वगैरह सब कुछ है। तो बहुत ज़्यादा मस्ती करते हैं वैसे बच्चे, और उन लोग का जो मन खुश हो जाता है ना वीकली एक बार, तब क्या होता है कि उन लोग छः दिन अच्छे से पढ़ाई करेंगे या तो स्कूल जाते हैं तो एक दिन के लिए उन लोग पूरा दिन अच्छे से मेंटेन करते रहते हैं कि हाँ संडे को तो घूमने जाना ही है। और हम लोग भी बोल सकते हैं कि अच्छे से पढ़ाई करो, संडे को जाना है। तो ऐसे ही आज संडे हो गया और मैं अपने बच्चों को मतलब वर्णायु को लेके आ गई हूँ। तो उससे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, क्योंकि जैसे कि हम लोग आजकल जो बहुत ज़्यादा बच्चे हैं नहीं आसपास, तो हम लोग अपने हर बच्चे को आजकल घर के अंदर ही वैसे रखा करते हैं, या तो है ना इतना बच्चे भी नहीं है, सब लोग बड़े हो गए हैं। और अ, हमारे कॉलोनी में भी ज़्यादातर बच्चे बड़े ही हो गए हैं, तो बहुत कम है छोटा-छोटा। तो इसके बाद मैंने सोचा क्यों ना ये चीज़ अच्छा है कि यहीं पे एक अच्छा गेम्स का जो है ओपन हुआ है, जो कि फोर फाइव मंथ्स हुआ है, और यहाँ पे बच्चे और पेरेंट्स दोनों आके पेरेंट्स आराम से बैठ सकते हैं और बच्चे आराम से खेल सकते हैं। तो वरना ये बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं। और यहाँ पे अलग बच्चे इसीलिए नहीं देख रहे हैं क्योंकि बहुत जल्दी आ गए, ग्यारह बजे ओपन होता है, हम लोग ग्यारह बजे आ गए हैं, क्योंकि संडे का फिर दिन मेरा शाम का भी बहुत ज़्यादा काम रहता है, जैसे कि आप लोग को पता है। तो इसीलिए मैंने सोचा नहीं जल्दी जल्दी जाते हैं और जल्दी जल्दी वापस आ जाते हैं। तो वर्णायु बहुत बहुत ज़्यादा खुश हो गए बेचारा। और वैसे उसका एग्ज़ाम भी था, तो अभी एग्ज़ाम भी ख़त्म हो गया है, इसलिए वो अभी फ्री हो गया है। मैंने बोला भी था कि एग्ज़ाम अच्छे से देना, उसके बाद हम तुमको गेम्स में लेके जाएंगे, खेलेंगे कूदेंगे। तो जैसे कि एग्ज़ाम चल रहे हैं, मैं उसको ज़्यादा प्रेशर भी नहीं दे रही हूँ कि इतना मार्क्स लाना है, इतना नंबर लाना है। हाँ, उसका दिमाग से जितना लिख सकेंगे काफ़ी है। क्लास वन में है अभी, ट्वेल्थ तक बहुत ज़्यादा टाइम है और अभी इतना प्रेशर हम नहीं देना चाहते क्योंकि अपना दिमाग से जितना लिख रहे हैं वही काफ़ी। तो इसी वजह से एग्ज़ाम्स ख़त्म हो गया और बस अपना जो मर्ज़ी उसका अभी करेंगे वो। तो मैंने उसको प्रॉमिस किया था कि बच्चा मैं खेलने लेके जाऊंगी और हाँ मैं लेके आ गई हूँ। तो हर संडे मैं कहीं ना कहीं उसको लेके जाती हूँ। हर संडे कोशिश करती हूँ उसका पापा भी और मैं भी कि उसके साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड करे कि ताकि उसे भी अच्छा लगे और उसका दिमाग भी थोड़ा सा खुले कि हाँ हम लोग भी इंजॉय कर रहे हैं। और जैसे कि यहाँ पे थोड़ा बच्चों का खाने का जूस वगैरह भी रहता है और कॉफ़ी भी रहता है, तो मैंने हर चीज़ का एंजॉय किया, मेरे को भी अच्छा लगा। और यहाँ पे एक चीज़ है कि आप बैठ के आराम से बैठ सकते हैं और बच्चे आराम से खेल सकते हैं। यहाँ पे चोट लगने का कोई मतलब डर नहीं रहता है, यहाँ पे ऐसा चीज़ ही नहीं है जहाँ पे बच्चे को चोट लगेगा। और यहाँ पे केयर भी अच्छे से लिया जाता है। और दो सिस्टर्स है, बहुत प्यारी है, बहुत प्यारी। और मतलब उन लोग बहुत, वो दोनों बहुत ज़्यादा केयर करते हैं बच्चे को और अच्छे से प्यार से रखा हुआ है। सो मेरे को ये वाला चीज़ें अच्छा लगा। और यहाँ पे एक बेल्ट लगा दिया है हाथ पे, शायद ये मैंने पूछा नहीं बट शायद यहाँ पे जो बच्चे खेलते हैं उन लोग के हाथ पे हो सकता है। और मैंने बोला था ना यहाँ पे आप लोग बैठ के आराम से पढ़ सकते हैं, किताब वगैरह है, कॉफ़ी पी सकते हैं और बच्चे आराम से अंदर खेल सकते हैं। ऐसा नहीं कि बच्चे के पीछे भागो, आराम से बच्चे खेल सकता है यहाँ पे। तो संडे मैंने ऐसे ही इंजॉय किया और बच्चा भी मेरा खुश हो गया है। तो आप लोग अपने संडे को क्या करते हैं मेरे को कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करके कैसा लगता है, अच्छा ही लगेगा है ना। कभी कभार उन लोग के साथ भी बच्चे बनना ही अच्छा लगता है। तो मैं तो सोचूँ क्यों ना बड़ों का भी ऐसा हो जाता तो हम भी ऐसे ही वरना के जैसे खेलते, क्योंकि एकदम सा लाइफ एकदम क्या हो गया है ना, इतना ज़्यादा बिजी हो गया है कि बस खुद के लिए टाइम ही नहीं है, खुद के लिए सोचने के लिए टाइम नहीं है, बस थके जा रहे थके जा रहे। और वर्णयु यहाँ पे उसको मस्ती आ रहा है, मतलब उसको बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है यहाँ पे। तो मैंने बोला जितना मर्जी खेलो। तो यहाँ पे पर घंटे आपका एक घंटे में 250, दो तीन घंटे जितना खेल सकते हैं उसी हिसाब से पैसा होगा। तो हम लोगों ने भी ऐसे खेल लिया है और वर्णायु का जितना खेलने से भी उसका मन भरता नहीं है वैसे। तो उसके बाद उसको बुझा फुसला के हम लेके आ गई हूँ। और यहाँ पे दो सिस्टर्स हैं, उन लोग मेरा वीडियोस देखते रहते हैं, तो इसलिए उन लोगों ने बोला कि क्यों ना मैम आप लोग के साथ एक फ़ोटो या वीडियो खींचे। तो मैंने भी उन लोग का फ़ोटो ले लिया, बहुत प्यारी है। और हम ट्राई करेंगे हर संडे यहाँ पे आने के लिए। बच्चा थोड़ा सा खेल कूदेंगे तो उसको भी मतलब खेल कूदने से अच्छा लगता है। आउटडोर या इंडोर कहीं भी आ, मतलब थोड़ा सा उन लोग को निकलना चाहिए, सैटरडे हो या संडे। तो वर्णय का मुंह फूल गया है। और ये है एड्रेस हम पीटी डम्पीटी, बहुत प्यारा सा है यहाँ पे गेम्स के लिए। और जो शिवसागर में आप लोग इंजॉय कर सकते हैं, और शिवसागर अगर घूमने आ गए तब भी इंजॉय कर सकते हैं बच्चों के साथ। तो बेल्ट वर्णायु खुले नहीं है, बोल रहे हैं कि फिर से आएंगे तो इसके बाद हम लोग सोचा कुछ खाने के लिए जाए। आज वर्णायु का फेवरेट ही खाएँगे। उसको स्टीम मोमो पसंद है और नूडल्स भी पसंद है।
बहुत
तो यहाँ पे ओपन इतना बजे होता है, इतना बजे। तो यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है। तो हम लोग ने खेल कूद के आ गई और टाइम ऐसे ही स्पेंड कर रही हूँ। थोड़ा सा यहाँ पे खाना खाएँगे। खाना मतलब वही वर्णायु का आज फेवरेट, जो वर्णायु का आज फेवरेट वही खाएँगे हम लोग। हम लोग मतलब मैं और वर्णायु। तो उसका पापा तो आ नहीं पाए बट मैं आ गई हूँ। तो ऐसे ही हम लोग अंदर चले गए हैं। और मेरे को संडे आज बहुत अच्छा लगा कि हाँ उसके साथ मैंने भी टाइम स्पेंड किया। तो दोनों बैठ गए हैं यहाँ पे और हम लोग ने ऑर्डर कर दिया अपना खाना। यहाँ पे खा के बहुत मज़ा आता है वैसे, क्योंकि बहुत ज़्यादा साइलेंट है, बहुत बड़ा जगह है, बहुत बहुत बड़ा स्पेस है और बिल्कुल कूल डाउन है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है यहाँ पे आके। मेरे को बहुत ज़्यादा हाई मतलब शोर शराबा, बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं, मेरे को साइलेंट जगह ही पसंद है। तो यही है कैफ़े मोमो इंजॉय कर सकते हैं यहाँ पे आके। वरना ये हाथ धो रहे, लेकिन हाथ धोने से ज़्यादा ये बदमाशी कर रहे, पानी खेल रहे, उसको पानी में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। तो वो सोच रहे और ज़्यादा पानी खेले, बट नहीं, दौड़ के आ गए वो। तो बस हम लोग का खाना अभी आ गए हैं। तो ऐसे ही अच्छा लगता है, है ना कभी कभार। तो यहाँ पे देखिए मोमोज आ गए। यहाँ के मोमो बहुत बड़ा है और चिकन भी अच्छे से पूरा पका हुआ है, बहुत ज़्यादा टेस्टी। नूडल्स भी बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं है, एकदम नॉर्मल सा है। तो ये खा के फिर हम लोग घर पे खाना नहीं खाएंगे। आज मेरा ईटिंग शो था मुकबंग, पर मैं मुकबंग नहीं करूँगी क्योंकि यहाँ पे इतना ज़्यादा खाने के बाद तो मुकबंग करना बेकार ही है। खा ही नहीं पाएंगे तो खाना भी वेस्ट हो जाएगा और वीडियो भी अच्छे से शूट नहीं हो पाएगा, तो इसलिए मुकबंग भी नहीं हुआ। पर कोई बात नहीं, मोमोज़ के साथ फुल एंजॉय कर रहे हैं माँ बेटा, हंस हंस के खा रहे हैं, एंजॉय भी कर रहे हैं। ऐसे ही हमें थोड़ा सा टाइम स्पेंड करना चाहिए बच्चों के साथ। मतलब उस, उसका मन में क्या है वो भी उसके मर्ज़ी के हिसाब से भी हफ्ते में एक दिन शायद ही चलना चाहिए। आप लोग का विचार क्या है बताइएगा। मैं तो ऐसे ही सोचती हूँ कि जब उन लोग हमारे मर्ज़ी से छः छः दिन चल सकते हैं तो हम भी उन लोग का मर्ज़ी से एक दिन, मतलब एक दिन क्या उन लोग के साथ थोड़ा सा मस्ती करना, बाहर जाना, खेलना कूदना। पैसे तो मेरे लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं तो पैसे के पीछे बहुत भागती हूँ, बहुत ज़्यादा मेहनत करती हूँ, पर हाँ पैसों के साथ साथ उसको अच्छे जगह पे यूज़ करना भी मेरे को आता है। ऐसा नहीं कि हाँ बस अर्न कर रही हूँ उसको कहीं पे रख देती हूँ जमा करके, ऐसे नहीं, थोड़ा सा ज़रूरी चीज़ पे भी खर्चा करना चाहिए बच्चों के साथ, खुद के साथ, तभी तो मेहनत कर रहे हैं ना इतना। तो ऐसे ही मेरे को बहुत अच्छा लगा, मैंने संडे एंजॉय किया। आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा, अगर अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा। और जब भी बच्चे बाहर जाते हैं बच्चों के साथ वाटर बॉटल फ्लास्क लेके चलिए उसका पानी, क्योंकि बाहर का पानी पीना ज़रूरी नहीं है। तो चलिए बाय बाय, फिर से आएंगे अच्छा सा ब्लॉग्स के साथ। तब तक आप लोग खुश रहिए, सेफ रहिए और वर्णायु और मेरे तरफ से बाय और हैप्पी संडे। आप लोग भी इंजॉय कीजिए, बाहर जाइए, घूम।